Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube channel जीवन जीने की कला में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या या सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियोज ज़रूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं अगर पेट दर्द की समस्या है या फिर पेट में भारीपन और कब्ज की समस्या है तो उसको दूर करने के लिए कौन कौन से gharelu nuskhe हैं जिनका उपयोग आप सभी कर सकते हैं, वो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होंगे। जी हाँ, पेट की खराबी हमारे पूरे शरीर के लिए बहुत बुरी होती है, यानी कि हमारे पूरा जो शरीर का अंग है वो सब प्रभावित होता है। हमारे शरीर के सभी अंगों पर इसका प्रभाव पड़ता है और नुकसान होता है। इसीलिए लीवर का स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। तो आइए जानते हैं इसके उपचार के बारे में। 3 ग्राम बारीक कटा हुआ अदरक, आधा नींबू का रस और 1 ग्राम काला नमक मिला लीजिए और भोजन से पहले आधे घंटे पहले आपको इसका उपयोग करना है। ध्यान रखें, इसे नियमित रूप से पीने से 3 से 7 दिनों के भीतर ही पाचन में आपके सुधार आ जाता है। यदि आप अन्य अवयव उपलब्ध नहीं पाते हैं, यानी कि आपको और सारी औषधियाँ इसमें नहीं मिलती हैं, तो पानी के साथ केवल काला नमक भी आप पी सकते हैं। ये भी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। आपको भूख लगने लगेगी, भूख नहीं लगती है तो साथ ही साथ आपका पाचन तंत्र बेहतर हो जाएगा। गर्म पानी में अजवाइन के बीज और काला नमक का एक मिश्रण तैयार कीजिए। इसे भोजन के तुरंत बाद पी लीजिए। इसे दिन में एक बार लेना है आपको, या फिर दोपहर के भोजन के बाद या रात के खाने के बाद लीजिए। कभी भी एक बार लेना है 24 घंटे में आपको। इससे आपका पाचन तंत्र काफ़ी बेहतर हो जाएगा। इसके अलावा यदि सुबह सुबह उठते ही भारीपन और आलस्य महसूस हो आपको, तो जितना संभव हो उतना गर्म पानी पीते रहें। रात के खाने में खिचड़ी खाएं, हरे मूंग की दाल और चावल का एक बड़ा मिश्रण अच्छी मात्रा में पानी में पकाएं। यह आपको अपचन से राहत देगा। इसके अलावा नींबू को आधा काट लें और इसमें काला नमक भर दें। भोजन से पहले इसे चाट लें। यह एक भूख जगाने वाले कारक के रूप में कार्य करता है आपके लिए। बहुत से लोग मानते हैं कि नींबू प्रकृति में अम्लीय है, लेकिन नींबू में मौजूद पोटेशियम शरीर में अम्ल को निष्क्रिय करता है, इसीलिए काफ़ी फायदा होता है आपको। कभी कभी अम्ल प्रतिवाह का कारण भी बन सकता है। अम्ल पाचन रस के अपर्याप्त स्राव का परिणाम है जो भोजन के साथ बहुत अधिक पानी पीने से हो सकता है। पानी पाचन रस को पतला करता है। इसके लिए सबसे अच्छा इलाज है जामुन, यानी कि जम्बुल खाइए। खाने के ठीक बाद 5 से 10 जामुन खा लीजिए, इससे अम्ल में बड़ी राहत मिलती है। पपीता खाने से भी इस स्थिति में मदद मिल जाती है, आपका पाचन बेहतर हो जाता है। तो पाचन को बेहतर करने के लिए इनमें से कोई भी एक उपाय अपना लीजिए, आपका पाचन तंत्र बेहतर हो जाएगा। ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। साथ ही साथ लाइक करें वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया और शेयर करें उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है।
कमेंट करें आपके मन में कोई भी सेहत संबंधी सवाल हैं तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप सभी से नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।